Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे एक बड़ी ही कॉमन प्रॉब्लम ईयर ड्रम से रिलेटेड, कान के पर्दे में छेद, ईयर ड्रम परफोरेशन। पर दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ की जानकारी आपको समय-समय पे मिलती रहे। दोस्तों, जैसा आपने देखा होगा, सुना होगा, कान के पर्दे में छेद, ईयर ड्रम परफोरेशंस, कान में मवाद आना, इंडिया में जो ये जो कंडीशन है ये बड़ी ही कॉमन है। सो हमें इसके बारे में जानना चाहिए। दोस्तों, कान का जो पर्दा है, जो हमारा ईयर है, जो उसको प्रोटेक्शन के लिए गॉड ने एक पतली सी लेयर टिश्यू की है, जिसको हम टायम्पेनिक मेम्ब्रेन और लोकल लैंग्वेज में कान का पर्दा बोलते हैं। ये कान का पर्दा जो है, फर्स्ट ये प्रोटेक्ट करता है अपने को बाहर के एनवायरनमेंट से, अंदर का जो मिडल ईयर हो और जो इनर ईयर है। दूसरा, ये जो कान का जो पर्दा होता है, ये यूजुअली हमें जो है वो अपनी जो हियरिंग होती है उसमें भी हेल्प करता है। जैसे हम बोलते हैं वो सारी आवाज़ उससे कान से टकराती है। जैसे पानी में पत्थर मारने पे वाइब्रेशन क्रिएट होते हैं, वैसे उसमें वाइब्रेशन क्रिएट होते हैं और वो वाइब्रेशन अंदर तीन छोटी हड्डी और एक नर्व के थ्रू ब्रेन को जाते हैं। ब्रेन उसको इंटरप्रेट करता है, समझता है और हम उस बात का रिप्लाई करते हैं। दोस्तों, ये नॉर्मल एक सिस्टम है जो गॉड ने हमारे को सुनाई के लिए बनाया। अब अगर ईयर के अंदर परफोरेशन होगा, कान में जो छेद होगा, तो वहाँ वाइब्रेशन नहीं होगा। वाइब्रेशन नहीं होगा तो आपको डिक्रीज हियरिंग होगा, आपको सुनाई नहीं देगा, पहला। दूसरा दोस्तों क्या है, जो हमारी कान की नर्व है उसमें क्या है, बराबर कंडक्शन जानी चाहिए। जैसे आज एग्जाम्पल पे आपने एक पेन को अगर आप रोज़ पाँच मिनट चलाते हो तो कंटिन्यू चलेगा, अगर बहुत अच्छी कंपनी का है तो भी उसको तीन साल अलमारी में रख दो वो नहीं चल पाएगा। तो जो हमारी नर्व है, अगर परफोरेशन और ईयर ड्रम में छेद के कारण बराबर कंपन नहीं गई तो दोस्तों वो वीक हो जाती है, जिसको सेंसोन्यूरिक हियरिंग लॉस बोलते हैं। उसके कारण हमेशा के लिए धीरे धीरे वो लॉस बढ़ जाता है और पेशेंट को उससे क्या होता है कि आपको कान में जब आप एकांत में होते हो तो साई साई की आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है। और दोस्तों, तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़, जब कान के अंदर पर्दे में छेद होता है, जो अंदर का सिस्टम जो सील्ड रहना चाहिए, जो ढका हुआ रहना चाहिए, वो ओपन रहता है। उसके कारण बार-बार इन्फेक्शन के कारण ईयर में पानी आना, मवाद आना, फंगस लगना और धीरे-धीरे कान का जो है वो सुनाई का धीरे-धीरे डैमेज होता रहता है। दोस्तों, ये सारी चीज़ें हैं जो परफोरेशन के कारण हैं, लेकिन बहुत जो मोस्ट ड्रेडेड, जो मोस्ट कॉम्प्लिकेशन है कान के पर्दे के कारण, जिसके कारण उसका इलाज कराना चाहिए, वो है दोस्तों, अगर आपके कान में बार-बार इन्फेक्शन होता है और पस आता है, अपने ईयर के ऊपर अपना ब्रेन होता है, ये जो पस है कभी भी ब्रेन में जा सकता है, इसलिए इसकी प्रोटेक्शन के कारण इसका परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए।
दोस्तों, जो इसका इलाज है 100% सक्सेसफुल है और इसके इलाज के लिए कान के अंदर जो है इसका टिम्पेनोप्लास्टी एक सर्जरी होती है, दूरबीन से सर्जरी होती है। इसमें कान के अंदर की सारी बीमारी हटा के हमारी जितना सुनाई का हमारा लॉस हो गया उसको भी क्या है कि 60-70% ऑडियोमेट्री टेस्ट से देख के उसको भी ठीक किया जाता है और कान का हमेशा के लिए सेफ जो पर्दा लगा देते हैं उससे उसकी सेफ्टी बन जाती है। उसके बाद आप स्विमिंग कर सकते हो, आप डीजे के सामने जा सकते हो, आप नॉर्मल जो है एक्टिविटी कर सकते हो। अगर कोई आर्मी एस्पिरेंट है तो वो आर्मी में जा सकता है। सो ये आने वाले जो इस कान के पर्दे के छेद के कारण जो दुष्परिणाम है उनसे सबसे हमें बचा जा सकता है। दोस्तों, I think this information is useful for you and इसके बाद भी अगर आपका कोई कमेंट है, आपका कोई क्वेश्चंस है तो you can you can comment on my comment box. So I reply for that questions and I hope this information is useful for you. You can share to your family and friend and colleagues just to create awareness in society about the ear disease. Thank you.